हेलो गाइस वेलकम टू प्रेप की यूट चैनल गाइस आज मेरे पास अनॉंसमेंट है उन स्टुएंट्स के लिए जो अभी फिलाल मसे फिजिक्स परस्यू कर रहे हैं और असिस्सिन पर्फेसर बनना चाहते हैं या फिर वार्क डीर्ड जैसी ओगनाजेशन को जॉइन करना देख कर सकते हैं उसके बाद आपका इंट्रुवी होता है लेकिन सबसे पहले आपको यह एक्जाम करेक्ट करना होता है और ऐसी अगर आप असिस्सिन परफेसर बना चाहते हो किसी कोलेज के अंदर तो आपको नेट एक्जाम को करेक्ट करना होता है ज़िए आपका CSR net exam हो लेते हो तो आप क्वालिफाई हो किसी भी अच्छे इंसिक्यूट से प्येच्छी करने के लिए और साथ मापर आपको स्टाइप भी मिल रहा हुआ है यानकी फैलोशिप आपको मापर मिल रही हो तो गैस अगर आपका बहुत इंडियों से या तो आप बाक डिया डियों को ज सारी चीज़ आने बादे में जो ही इन एक्जाम को ट्रेक करने साथ है तो इन पैटिस को क्यों करने के लिए स्टार्ट करते हैं इन डिटेल के साथ तो गैसे जो पैच है हमारा CSNAT और GATE फिजिक्स का ये स्टार्ट होगा का इस 15 दिसम्बर से और गैस एक टीज और यहां पर मैंने नाम दोस्त एक्जाम का लिखा है CSNAT और GATE अगर बात किजाए TFR जैस्ट वार्क एक्जाम का तो उनका भी जो स्लेबस होगा वो आपका सेम रहेगा बस जो लेवल का है वो फरक रहता है जैसे कि नेट और गेट के लेवल में फरक है लेकिन जो स्लेबस है वो बि साइड की ऊपर होता है रहते हैं नेट एक्जाम के लेकिन गेट एक्जाम के अनदर गेट तो सेम लेवल का कह़़ा सकते हो बस एंसी का होगा cuma कि होह अगर आपको यहाँ पर सारी चीज़ यहाँ डिटेल में आ रही होंगी क्योंकि सबको नहीं पता होते कि जैम एक्जाम क्या है तो अगर आपने जैम की प्रफेशन नहीं भी की थी तब भी कोई दिक्कत नहीं है यहाँ पर जो गोर्स आने वाला है गोर्स आपका दिसमबर में और जून में होता है तो जो 2024 तक वाला लेने वाले हैं प्लैन तो उनके पास जो एक्जाम होगा आपका वो December 2023 के लिए preparation होगी चीक है और जो 2025 वाला है गाईज उसके अंदर आप तीन बार लेट exam दे सकते हो December 2023 उसके बाद फिर June 2024 उसके बाद फिर December 2024 और ऐसे फिर आप गेट 2025 उसके बाद दोगे और अगर आप बार एक्जाम भी दे रहों तो वह आपको इनकी बीच में लाए कर रहा होगा TIFI जैस्ट भी ऐसे बीच में लाए कर रहे होंगे इनके अंडर में तो यह तो था गाईस यहाँ पर यह बारे में अभी बात करते हम यहाँ पर कि आपको इस कोर्स के अंदर मिल क्या क्या रहा होगा आप कुछ को प्रेक्टिस कर सकते हो उसके बाद जैसे आपका एक कंप्रीट टॉपिक फिनिश हो जाए आपको तीन चाह दिन अच्छे से उनकी यह को प्रेक्टिस करने सारे असाइंग्मेंट सोल करने है अगर आप बुक को साथ में रैफर करना चाहते हो तो जो बुक्स में आपको कोशन मिल रहे हैं आपको वह करने हैं और उसके बाद आपको यहां पर टॉपिक वाइस टेस्ट देते हुए चलना है अगर टेस्ट नहीं दोगे ना तो पर वालों का फाइदा ज्यादा नहीं रहेगा ठीक है लेकिन नमबर होगा लेकिन इस्टिल यहां कुछस्ट स्क रहत है कि में और और मिल जाएगी उसके बाद आपको यहां पर है है टोपिक boxfires टेस्ट देने है मस्ट है ठीक है मैं कहा रहा हूँ मस्ट अगर ये कर लिया ये नहीं किया तो कहीं नहीं आपकी प्रपेशन लेक करेगी तो आपको इन तीनों चीजों को रखना है और गाइस लास्ट में आपको यहाँ पर test series मिल रहे होंगे जहां पर आपको subject wise test और full learn test मिल रहे होंगे सभी subjects और full learn test में तोयार होंगा ये पूरा pattern के उपर मिलेंगे net exam से पहले आपको net के according मिल रहे होंगे नेट के format के according मिल रहे होंगे जुसका pattern होता है और ऐसे सी चीज आने वाले क्या content सारा एक साथ मिल जाएगा नहीं तो ऐसा नहीं होने वाला कि कि आप enroll करोगे आप 100% स्लेवर्स मिल जाएगा तो दीरे दीरे यहाँ पर content upload हो रहा होगा अगर सबसे पहले की बात की जाए अभी की बात की जाए अभी है किस दिसंबर 15 दिसंबर से ह यहां कि कुछ पॉश्चन आपका दिसंबर में upload किया जाएगा कुछ पॉश्चन आपका जनवरी में upload किया जाएगा और सायत में आपको जनवरी के अंदर atomic physics मिलेगा अब यहां पर हो सकता है एक्जाम्स खतम हो चुकियों तो अभी आपके पास यहां पर क्या है ताइम है तो यहां पर classical mechanics आ जाएगी उसके बाद classical mechanics सिर्फ में नहीं मार्च के अंदर भी जाएगी तो आपकी दोनों चीज़ें यहां पर चल रही होंगी उसके बाद तो यानि कि आपका यह सब्जक्स के अंदर कवर हो रहागा साथ मार्च के अंदर आपको nuclear physics में मिल रहे होंगे तो यह सारा सीन रहने वाले मार्च तक अब उसके बाद हो सकता कि आपका थोड़ा सा लोड़ इंक्रीज हो जाए ठीक है college के अंदर क्योंकि अब exam पास आने वाले होंगे तो यहां पर क्या होगा April और मही के अंदर आपको electronics यहां पर मिल रहा होगा आपके university के exam तब भी आत आपका पूरा structure अगर आप यह चीज़ फोलो करते वें चलोगे ना तो believe me आप बिल्कुल अराम से syllabus कर लोगे बिल्कुल शांति के साथ कोई जल्द बाजी में नहीं करोगे कोई भी subject कवर ठीक है आपके पास sufficient time दिया गया हर एक course को यहां पर ठीक है तो आपके पास यहां प आपको assignments होल करने होंगे अच्छे से उसके बाद आपको test भी देने होंगे अगर आप यह pattern फोलो को गरो believe me एक अच्छी rank लेकर के आओगे लेकिन यार अगर यह चीज़ फोलो नहीं कर रहे हो तो फिर उस case में कोई आपकी guarantee नहीं ले सकता है लेकिन इतना जुरू कह रहा होगा अब यह condensed matter physics क्या होता है हो सकता है कि आपने इसका नाम ना सुना हो यह कुछ नहीं गाइस just solid physics है न यह वैसा ही है मत बेसिकली जो सोलिट सेट फिजिक्स होती है वो इसका एक सब पार्ट होता है ठीक है तो इसके अंदर हमारी काप सारी चीज़े रहने वाली है एक important subject सब्जेक्ट रहेगा हमारा condensed matter physics उसके बाद आपका thermal and statistical mechanics रहने वाला है ठोटा सा पोशन होगा और यह सेम पोशन होता है जो जैम के इंदर होता है लेक्ट्र सापके पहले अप्लोड हो जाएंगे लेकिन मैं आपकी बात कर रहा हूं क्योंकि यहां पर देखो अगर ध्यान दिया आपने तो यहां पर मैं इसको schedule को थोड़ा सा light रखा है कि condensed matter physics ही है यहां पर सिर्फ यह ही यह है क्योंकि आपके यार जो exam होंगे third semester के जो exam होंगे चुंकि यार आप हो सकता कि अभी MSC के दोरानी course को ले रहे हो अगर आप pass out हो चुके तो तो यार अलग बात है फिर तो आप her time free हो लेकर अगर आप अभी MSC में हो तो आप third semester का जो आपका exam होगा कब होंगे आपके महें में हो जाएंगे maximum आपके जून तक जा सकते हैं ठीक है तो अब यहां पर आपके exam सों खतम हो चुके होंगे तो इसके बाद ही मैंने still यहां पर एक एक बुक्स को रैफर करना थोड़ा सा सजेशन रहेगा ताकि आपको इंटर्वी में help मिल रही हो और revision करते हुए चलनी है question जितने हो उतने आपको side by side यहां पर practice करते हुए चलने है क्योंकि आप इस time के उपर again free होगे अगर September, October में आप free होगे November के अंदर हो सकता कि आपका university का pressure भी आ रहा हो December के अंदर भी आपके हो सकता कि exams हो रहे हो यहां पर आपकी November में test series यह वो start हो जाएगी subject wise test आपको यहां पर मिलने start हो जाएगे December के अंदर आपका net exam यहां पर test देने होंगे और जो जो test है यह already October में upload हो जाएगे subject wise test आप अक्तूबर से भी देना चाते हो तो आप दे सकते हो और अगर आप November में start करना चाते हो तो आप वह भी कर सकते हो तो यह आपके according ली है मैं दोनों के according schedule share कर दूँगा अक्तूबर से start करना चाते हो महासर भी कर सकते हो नमंबर से start करना चाते हो महासर भी कर सकते हो जैसा आप comfortable उसके according ली कर सकते हो मैं दोनों के schedule share कर दूँगा आपके साथ ठीक है उसके बाद गैस आपको यहापर December में आपने net exam दिया उसके बाद गैस आपका January और February में आपक दूबारा से revision कर लें क्योंकि आप एक बार तो आपने revision कर ली ना net exam से पहले उसके बाद गैस आपको mid January तक फिर से उसको revise कर लेना है और फिर आपको यहापर gate के full land test देने जनवरी के अंदर है revise की आट टेस्ट दिये revise किया test दिये यहापर guys December के अंदर आपको full land test मिल रहोंगे वो net के pattern के उपर मिलेंगे और यहापर जो January के अंदर full land test मिल रहोंगे वो आपको gate के pattern के उपर मिलेंगे तो guys यह scene रहने वाले 2024 aspirants के लिए और guys जो 2025 वाले है वो भी same schedule follow करना चाहें तो कर सकते हो कि आप एक साल के valid रहेंगे लेकिन फिर मैं two year का subscription क्यों लूँ one year का क्यों ना ले लूँ तो guys आप one year वाले के साथ भी जा सकते लेकिन two year वाले यह कि अगर in case ना हुआ तो तो उस case में क्योंकि आर देखो सबका level same नहीं होता है let's say अगर आपने IT jam के preparation की थी तो one year more than sufficient है आपका बिल्कुल अ detailing काफी जाद है course के अंदर काफी बड़े बड़े courses हैं इन course को complete करने के लिए हमें आपर क्या चाहिए टाइम चाहिए और हो सकता है कि यार आप अपनी MSC के दौरने तरह टाइम ना निकाल पाओ कि इस course को seriously क्यों यार हर यूनिस्टी का scene अलग अलग अ तो इसी वज़े से म तो अगर आपको यह फिल हो रहा है कि आप वन येर में शैसे ना कर पाओ क्योंकि आपके basic week हैं क्यों यार कुछ students को यार मैं देखते हैं जिसे मैं IT jam का बढ़ा रहा हूं अभी फिलाल उनकी live classes होती हैं तो जो 11-12 के जो concepts हैं वो भी week हैं तो अगर आपको ऐसे लगता है कि आपके basic के जो concept हैं वो week हैं तो आप उस case में 2-year वाल के साथ जा सकते हो और अगर आपको यह लगता है कि यार जैम हमने निकाला हुआ ओलड़ी basic की जो concept है वो अच्छे से clear हैं तो उस case में आप 1-year वाल के साथ जा सकते हो बिल्कुल अराम से आप निकाल लोगे exam को ठीक है वन-year के अंदर ही चूंकि यार वही है अगर basic है तो जाधा दिक्कत है नहीं आते लेकर अगर basic week है तो दिक्कत की बात है ठीक है तो अगर basic week लगते हैं आपको तो two year के साथ जाओ basic strong है तो one-year वाला sufficient रहेगा और price के अंदर भी यार जाधा difference नहीं है और काफी minimal price में आप पर रखी हुई है ठीक है तो आप जा सकते हो ट्विर वाल के साथ भी कोई दिक्कत नहीं है तो गैस अब बात करें कि हमारा इस course के दोरान जो focus है वो किन चीज़ों के उपर रहेगा तो guys हम यहाँ पर relevant derivation करेंगे जो भी important derivation से हमारी entrance point of view से वो cover करेंगे और जो interview के point of view से है वो भी हम cover करेंगे relevant derivation उसके बाद guys हमारा जो main focus रहेगा वो रहेगा concepts के उपर क्यार हम क्योंकि आर देखो हमें question solve करने है एक्जाम के दो तो उनके लिए जो में concept चीज़ों ट्रिक्स ही है वो सारे चीज़े हम यहाँ पर discuss करेंगे साथ में guys हम problems cover कर रहे होंगे साथ में जो pyqs arc हैं वो भी हम cover कर guys अगर मैं जो course पढ़ा रहा हूं उसके अंदर आपको pyqs नहीं मिलेंगे तो आपको थोड़ा सा feel होगा कि यह जो हम पढ़ रहे हों क्या relevant भी है क्या तो guys side by side आपको हम आप पर pyqs मिल रहे होंगे बीच में ताकि आपको relevancy दिखाए दे कि हां यार कि अब मैं इस टाइप को questions कर सकता हूं एक confidence भी होता है pyqs करने से ठीक है और इसलिए मैं कहुंगा assignment को जरूर से कलेना क्योंकि assignment के अंदर जो questions में डालने वाला हैं यहाँ प तो guys यह तो था कि आपको यहाँ पर क्या-क्या मिलेगा अब guys यहाँ पर बात की जाए pricing की तो guys जो pricing है आपकी 2024 बैच के लिए जो आपकी pricing है वो है 7299 और ऐसे जो 2025 है उसके लिए जो pricing है 12,999 और guys यह अभी special price है बाद में थोड़ा change होगा ठीक है मतलब 31 December के बाद आपकी ज जॉइन कर सकते हो description में आपको link मिल जाएगा course का वहाँ पर जाका क्या आप जॉइन कर सकते हो और या फिर आप directly app के उपर जा सकते हो प्रेपकिट एप को आप डाउनलोड कर सकते हो Google Play Store से या फिर आप website विजिट कर सकते हो www.myprepkit.in पर और guys जो आपकी classes रहेंगी ना यह आप access कर पाओगे app पर ठीक है और website के उपर आप assignment और टेस्ट दे सकते हो ठीक है इसकी slide में डाली हुई है तो guys जो course की आपकी जो access है वह कहाँ पर मिलेगी वह आपको सिर्फ app के उपर मिल रहेंगे lectures आप mobile access कर सकते हो या फिर आप tablet का use कर सकते हो ठीक है और जो assignment test है guys उसकी आपको क्या मिल रहेंगे soft copy मिल रहेंगे जिनको आप download कर सकते हो ठीक है वाया app और laptop जैसे आप करना चाहो और वहां से उनका printout भी निकलवा सकते हो अगर आप लेना चाहते हो तो अब ही printout ले सकते हो ठीक है क्योंकि guys मैं available करा हूँगा लेकिन या उस इसमें भी time लगेगा थोड़ा सा hard copy available करवाने में तो अभी आप printout ले सकते हो क्योंकि अभी assignments सभी ready नहीं है दीरे-दीर assignments अभी बन रहे हैं ठीक है तो अभी उनके अंदर time लेगा कि सारे assignment मेरे पास ready हो जैस तो उनकी hard copy release कर दी जाएगे लेकिन उसके अंदर भी बहुत time है ठीक है तो suggestion यह रहेगा कि अगर आप अभी enroll कर रहे हो तो आप printout assignments का निकलवा सकते हो ठीक है ओके और guys in case अगर आपके पास अभी भी कोई query है कुछ ना समझ में हो कोई doubt हो तो guys आप मेरे को contact कर सकते हो यह WhatsApp चीज़े clear होंगी और doubt आए तो यह WhatsApp नमर यहां पर side में लिखा हुआ है और guys देखो इस course के अंदर ना आपको सारी वैसी चीज़े मिलने वाले जो आपको चाहिए exam को crack करने के लिए तो अगर आप यह चीज़े फोलो करोगे आपने recorded classes अच्छे से देखी है आपने assignments अच्छी rank भी आएगी ठीक है बस बात यह कि आप इसको कितने अच्छे से करते हो कितना परसंट कवर करते हो ठीक है अगर आप 80 परसंट भी स्लेबर कर लोगे बहुत हाई चांस से किया आपका बड़ी अच्छी rank के साथ clear हो जाए exam ठीक है तो guys अगर interested हो description में आपको link मिल जाएगा 15 December से आपकी यहां पर classes available हो जाएंगी अपर अभी आपको एक डाउट भी आ सकता है कि अगर हमें क्लास के बीच में कोई डाउट आएगा तो उसका हम क्या करें तो guys उस चीज़ के लिए आपके पास एक factual डाउट है कि आपको यहां रही लगारा कि ऐसा होता है तो ऐसा होगा क्या तो अगर इस काइंड का डाउट है तो आप मेरे को वर्टसेप पर टेक्स कर सकते हो ठीक है आपकी वहां पर हो कहरी ही जो आपका डाउट है वहां पर clear हो जाएगा कोई दिक्कतनी उससी की यही वर्टसेप नमबर है आप इसके उपर में को कॉंट्रैट कर सकते हो और assignments के questions हैं उनके solution अभी दिरे-दिरे हम upload करेंगे सारों के लेकिन यार वो ही है कि एक साथ सभी के solution देना possible नहीं हो पाएगा तो अभी starting के लिए हम क्या कर रहे हैं यार एक आपको link share कर दिया जाएगा जो भी आपके doubts होंगे assignment के आपको उसके अंदर उसको share कर देना है कि यार मेरे को यह in question के अंदर doubt है और उनको as a lecture format आपके लिए upload कर दिया जाएगा यानि कि वो भी आपके lectures के part हो जाएंगे जो भी आपके जो भी आपसे question सोलनी हो रहे थे उनका भी आपको क्या मिल जाएगा lecture मिल जाएगा वीडियो solution मिल जाएगा यान के short account हो ठीक है तो आपको यार कोई tension लेंकी जूरत नहीं कि यार अगर आपको कोई doubt आपको clear हो जाएगा ठीक है कैसे होगा यार वह मेरे उपर है लेने के कोई बात नहीं है जो भी डाउट आए WhatsApp कर सकते हो या फिर जो मैं लिंक आपको share करने वालो मापर उस डाउट के अपने detail mention कर सकते हो ठीक है तो गाइस मिलते हैं हम classes के अंदर और इसके लावा एक चीज़ और कुछ interaction session करें हो गार मैं कोई है क्या है ठीक है और कितनी आपकी चल रही जुक्तर पर मिलते हैं इस ओर अपका चैनल बना दिया जाएगा जो बिस्वंटीज संबर बना दिया जाएगा और वीडियों अगर ँन के साथ बाद में देख रहे हो काफी तो magazines तब भी दिक्कत की बात है जिस की आप अप हैं आप अर्फन कर सकते हो अपने सब्सक्राइब सब्सक्राइब Optum